दोस्तों, आप देख रहे हैं sundar nature. यहाँ machhli का मैं एक्सपेरिमेंट कर रहा हूँ। दोस्तों, वीडियो में दिखाने के बाद से इन मछलियों को मैं वापस पानी में डाल दूंगा। मैं व्यूअर को करीब से दिखला रहा हूँ। यहाँ machhli को मैं पकड़ूंगा और देखूंगा कि कौन सी machhli इसमें से मेरे हाथ में पकड़ में आ रही है। दोस्तों, आप देखेंगे हर machhli अपने बचाव के लिए इधर उधर भागेगी। मैं पहले थोड़ा करीब से दिखला दे रहा हूँ मछलियों को। ये pothiya machhli है। अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को प्लीज़ शेयर कर दीजिएगा। देखिए दोस्तों, मैं पानी के अंदर हाथ डालूंगा और देखता हूँ मैं किस, कौन सी machhli मेरे हाथ में पकड़ में आती है। देखिए, ये ये पकड़ में आ रही है, मतलब ये पानी में थकी हुई है इसलिए ये पकड़ में आ गई है। तो देखिए, मैं इसको छोड़ दिया पानी के अंदर। अब मैं दूसरी machhli को पकड़ रहा हूँ। ये बड़ी वाली machhli है यहाँ पे और ये भाग गई। तो देखा दोस्तों आप, जो machhli थकी हुई है पानी के अंदर, मतलब कि इसको पकड़ के पानी से ज़्यादा देर मैं बाहर रखा था तो वो पकड़ में आ जा रही है, लेकिन जो फ्रेश हो गई है वो पकड़ में नहीं आ रही। जैसे इस machhli को देखते हैं, ये बहुत ताज़ी दिख रही है, पकड़ में आती है या नहीं। तो देखिए, ये भी छूट रही है और छूट रही है। देखिए, भाग गई। अब मैं इस machhli को पकड़ रहा हूँ, ये नीचे जो है इसको, और ये भी काफ़ी फ्रेश दिख रही है। देखिए, फिर से मैं इसको पकड़ने की कोशिश करता हूँ। दूसरी machhli को मैं पकड़ने की कोशिश करता हूँ। देखिए, मैं सबको घेर के इधर ला रहा हूँ। ओह, ये मेरी उंगली में एक machhli फंस गई है, लेकिन मैं बिल्कुल हल्का हाथ से पकड़ रहा हूँ ताकि machhli को तकलीफ नहीं हो। देखिए दोस्तों, वीडियो अच्छा लगेगा तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अब मैं थोड़ा कम पानी में इसको रख रहा हूँ। देखिए, ये अपने बचाव में कैसे भाग रही है। तो दोस्तों, ये machhli का एक्सपेरिमेंट था। machhli को मैं दिखाया कि किस तरह से machhli पकड़ने पर अपना बचाव करती है। ओके दोस्तों, sundar nature देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.